हेलो बच्चों, this is Dolly Sharma, your own chemistry ma'am. Welcome you all to the wonderful platform of Physics Wallah. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं बेटा chemical equilibrium चैप्टर को, ठीक है। तो सबसे पहले आ, हम इसको रिवाइज कर लेते हैं बेटा जल्दी से। तो आज का जो हमारा टारगेट है बेटा chemical equilibrium को पूरा वाइंड अप करना है। मैंने प्लानर चेक किया तो हमारे पास इक्विलिब्रियम दो चैप्टर में बटा हुआ है, तो इसको हम कवर करते हैं, ठीक है बेटा। आज मुझे बहुत हिचकी आ रही है तो थोड़ा थोड़ा सा आपको अगर बीच में डिस्टर्बेंस हो तो इग्नोर कर कर देना बेटा, है ना। chemical equilibrium ध्यान से देखना बेटा। सबसे पहले हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा था, इक्विलिब्रियम होता क्या है। इक्विलिब्रियम हम कहते हैं जब रिएक्शन दोनों डायरेक्शन में इक्वल रेट से होती है, उसे हम कहते हैं, वो कंडीशन होता है इक्विलिब्रियम का, ठीक है, सॉरी। तो अब इस केस में सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या लिखना सीखा था, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम, कि इक्विलिब्रियम क्लोज्ड वेसल में होता है, क्लियर। फिजिकल इक्विलिब्रियम के तीन एग्जाम्पल्स थे, solid liquid equilibrium, liquid gas and solid gas equilibrium. उसके बाद हमने स्टार्ट किया किया था law of mass action. Law of mass action हमें क्या बताता है, दैट किसी भी रिएक्शन का जो रेट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो, होता है, सॉरी, रिएक्टेंट के एक्टिव मास के product raise to the power their stoichiometry. वहां से हमने रेट लॉ एक्सप्रेशन लिखना सीखा। उसके बाद दोनों डायरेक्शन का रेट बराबर करते हुए हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन डिराइव करके लेकर आए थे। वो क्या था, दैट मान लो अगर कोई भी रिएक्शन है N1A plus N2B is in equilibrium with N3C plus N4D। अगर इस केस में हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन लिखना है तो उसे हम डिनोट करते हैं केसी से, और उसका क्या एक्सप्रेशन होता है बेटा, ये प्रोडक्ट साइड में है, ये रिएक्टेंट साइड में है, तो प्रोडक्ट में जो है उनका एक्टिव मास, क्या बेटा, active mass of product raise to the power their stoichiometry, है ना, divided by active mass of reactants raise to the power their stoichiometry. ये हमने इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन लिखना सीखा था। यहां पर बेटा ये ब्रैकेट जो होता है ये किसे रिप्रेजेंट करता है, एक्टिव मास को। किसे बेटा, एक्टिव मास, जिसे हम और क्या बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेशन, जिसे हम और क्या बोलते हैं, molarity. That is equals to number of moles divided by volume of solution in litre. थोड़ा सा पानी और पी लेते हैं, हालांकि ऑलरेडी मैं आधा घंटा डिले कर चुकी हूँ कि ये हिचकी बंद हो जाए उसके बाद मैं लेक्चर स्टार्ट करूँ, लेकिन ये कंटिन्यू आ रही है।
ऐसा कहते हैं ना, जब कोई याद करता है तब हिचकी आती है, तो मैंने सबका नाम भी ले लिया है ना, जिनसे मैं एक्सपेक्ट करती हूँ, बट समझ नहीं आ रहा है क्यों आ रही है इतनी। कोई बात नहीं, होपफुली अब नहीं आए। तो बेटा ये होता है हमारे पास एक्टिव मास। हमें और क्या ध्यान रखना है कि अगर हमारे पास होमोजीनियस इक्विलिब्रियम है तो उस केस में एक्टिव मास लिक्विड एंड किसका, गैस वालों का, एक्टिव मास सॉलिड स्टेट वालों का हम क्या मान के चलते हैं बेटा, दैट इज वन यूनिटी। क्यों? क्योंकि उनसे इक्विलिब्रियम पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। उसके बाद हमने कौन सा एक रिलेशन है जो बहुत इंपॉर्टेंट सीखा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है बेटा, एक केसी का एक्सप्रेशन, ये लिखकर हम बहुत सारी चीजें कैलकुलेट करना सीखते हैं, ठीक है। उसके बाद बेटा relation between KP and KC, क्या पढ़ा था बेटा, relation between KP and KC, ये पूरा डिराइव करके क्या रिलेशन आया था, that KC is equals to KC is equals to KP into RT की power delta NG. Delta NG क्या होता है बेटा, वही जो हमने पढ़ा है थर्मोडायनामिक्स में भी, that moles of gaseous product minus moles of gaseous reactants. क्या बेटा, moles of gaseous products minus moles of gaseous reactant. तो ये रिलेशन हमने सीखा था केसी और केपी। अरे ये तो रिवर्स हो गया, KP is equals to KC है ना बेटा, KP is equals to KC into RT की पावर डेल्टा एनजी। ये सेकेंड इंपॉर्टेंट कंक्लूजन जो इस चैप्टर में हम पढ़ते हैं। इसके बाद हमने क्या सीखा था बेटा, इस पे आपने बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी किए, एक्सप्रेशन लिखना भी सीखा। इसके बाद आपने पढ़ा था कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, ये फर्स्ट कंक्लूजन, ये सेकंड, थर्ड वन है बेटा that is characteristics of equilibrium constant. भाई ये जो equilibrium characteristics of equilibrium constant, ये जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, है ना, केसी हुआ या केपी हुआ, इसकी क्या विशेषताएं हैं, इसकी क्या प्रॉपर्टीज थी। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी थी बेटा कि जैसे कि एंथैल्पी में हम क्या करते थे, जो चेंजेस रिएक्शंस के साथ करते थे वो सेम चेंजेस उनकी एंथैल्पी पे अप्लाई कर देते थे फाइनल रिएक्शन लाने के लिए। लेकिन इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में ऐसा नहीं होता। इस केस में कुछ रूल्स थे, तीन रूल्स है बेटा, that if reaction get reverse, अगर हमने रिएक्शन को रिवर्स किया है, इट्स इक्विलिब्रियम कांस्टेंट get inversed, उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाता था? इनवर्स हो जाता था। फॉर एग्जाम्पल कोई एक रिएक्शन है A plus B is in equilibrium with C, उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन है, और अगर हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है C is in equilibrium with A plus B का, तो उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा वन अपॉन के वन, क्योंकि हमने रिएक्शन को क्या किया है? रिवर्स, तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इनवर्स हो जाएगा। और बेटा ये वाला जो टॉपिक है chemical equilibrium का, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से क्वेश्चंस आए हुए हैं NEET में। क्लियर बेटा? नेक्स्ट, दैट इफ रिएक्शन, अगर आपने रिएक्शन को क्या किया है बेटा? ऐड किया है। क्लियर? क्या किया है बेटा? ऐड किया है या सब्ट्रैक्ट किया है, तो उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएंगे बेटा? मल्टीप्लाई एंड डिवाइड रिस्पेक्टिवली। तो if reactions are added and subtracted, अगर आपने रिएक्शंस को ऐड किया है या सब्ट्रैक्ट किया है, then their equilibrium constant are, उसके बाद क्या करेंगे? अगर दो रिएक्शंस ऐड किए तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ क्या करेंगे? Their equilibrium constant are multiplied, multiplied and divide respectively. क्या बेटा उस केस में उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। एग्जाम्पल देखना बेटा, एक मैं डिस्कस करती हूँ। रिएक्शन थी A is in equilibrium with B, जिसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन था। दूसरी रिएक्शन थी C is in equilibrium with D, उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के टू था। हमसे पूछा A plus C is in equilibrium with B plus D का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा? तो बेटा ये आएगा कैसे? A plus B is in equilibrium with B plus D, ये आएगा दोनों रिएक्शंस को ऐड करके। तो दोनों रिएक्शंस को अगर ऐड करके ये फाइनल रिएक्शन आई है तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा? उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यही लिखा हुआ है बेटा कि अगर रिएक्शंस को ऐड किया गया है या सब्ट्रैक्ट किया गया है, तो अगर ऐड किया गया है तो उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मल्टीप्लाई होंगे, और अगर दोनों रिएक्शन को आपने सब्ट्रैक्ट किया है तो उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होंगे बेटा? डिवाइड होंगे। क्लियर? नेक्स्ट देखना बेटा, लास्ट दैट, इसका लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है और ये इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको इसलिए ध्यान से समझना। That if reaction are, if reactions are multiply and divide, multiply and divide, then their equilibrium constant. उसके बाद हम क्या करेंगे बेटा, जिससे भी मल्टीप्लाई किया है ना उस रिएक्शन को, वो उस इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की पावर में चला जाएगा, becomes raise to its power, becomes raise to its power. Reaction देखना बेटा ध्यान से, रिएक्शन थी मान लो A is in equilibrium with B plus C, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमें के वन दे रखा था और हमसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है two A is in equilibrium with two B plus two C का। तो भाई क्या किया है आपने, ऊपर वाली रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई किया है, तो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा, जिससे मल्टीप्लाई किया है वो पावर में चला जाएगा। क्लियर? तो ये हो जाएगा इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। क्लियर है बेटा? तो ये थी हमारे पास that is characteristics of equilibrium constant. अब हम बात करते हैं बेटा दैट फोर्थ कंसेप्ट, ये थर्ड हो गया ना, fourth concept that is determination of, determination of concentration of, determination of concentration of reactants, reactants and products at equilibrium. अगर हमें कंसंट्रेशन निकालनी हो, क्या बेटा, अगर हमें कंसंट्रेशन निकालनी हो रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की, कब? जब वो रिएक्शन इक्विलिब्रियम अटेन करे, तो उसके लिए बेटा आपको सबसे पहले मैं एक्सप्रेशन लिखना सिखा रही हूँ, वो आपको आना चाहिए। क्या वो एक्सप्रेशन आपको आना चाहिए? सबसे पहले क्या लिखना, आईएमसी। आईएमसी क्या होता है बेटा? इनिशियल मोलर कॉन्सेंट्रेशन। देखो बेटा, ये वाले क्वेश्चन अगर आप अपने मेथड से करते हो तो भी अच्छी बात है, अगर आप नहीं करते हो तो मैं ये मेथड पूरा आपको समझा रही हूँ और रिस्पेक्टिव क्वेश्चंस जब आएंगे तो मैं यही मेथड अप्लाई करने वाली हूँ। इस पॉइंट पे सबसे ज्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो इस पॉइंट को बहुत ध्यान से समझना। जनरली क्वेश्चन कैसे आता है कि रिएक्टेंट्स के आपको इनिशियल मोल्स दे दिए जाते हैं और बोल दिया जाता है कि इक्विलिब्रियम पे ऐसा हो जाएगा। अब कभी आपसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछ लेता है केसी, कभी केपी पूछ लेता है, कभी किसी पर्टिकुलर रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन पूछ लेता है जब वो रिएक्शन इक्विलिब्रियम अटेन करता है। तो सबसे पहले क्या करना है बेटा, आपको कोई भी रिएक्शन अगर दी जाती है आपको उसका आईएमसी और ईएमसी का एक्सप्रेशन लिखना है। आईएमसी क्या होता है बेटा? आईएमसी का फुल फॉर्म होता है initial molar concentration. Initial molar concentration that means कि जब रिएक्शन ने शुरू हुई थी तब उसकी मोलर कॉन्सेंट्रेशन क्या थी, और वो बहुत इजीली आप निकाल सकते हो। कैसे? आपको जो भी इनिशियल मोल्स दे रखे हैं जिसके भी, उसको डिवाइड कर दो वॉल्यूम से, क्योंकि molar concentration is all about molarity. वहीं पे बेटा अगर आपको ईएमसी निकालना है तो बेटा ईएमसी का फुल फॉर्म क्या है? That is equilibrium, equilibrium molar concentration, यानी कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया था तो उसकी मोलर कॉन्सेंट्रेशन क्या थी। तो ईएमसी आप रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों का लिख सकते हो। ईएमसी ऑफ रिएक्टेंट अगर लिखना है तो क्या फॉलो अप करना बेटा? आईएमसी माइनस आईएमसी जो इनिशियल मोलर कॉन्सेंट्रेशन है माइनस जो भी उसकी स्टोइशियोमेट्री है, जो भी रिएक्टेंट है ना, जो भी उसकी स्टोइशियोमेट्री है इनटू एक्स। वहीं पे बेटा अगर आपको ईएमसी का एक्सप्रेशन लिखना है किसी प्रोडक्ट का तो आप क्या लिखोगे? दैट इज आईएमसी माइनस, नहीं आईएमसी आएगा ही नहीं इसमें, तो इसमें आप डायरेक्टली लिख दोगे जो भी उसकी स्टोइशियोमेट्री है इनटू एक्स। मैं आपको इस पे बेस्ड क्वेश्चंस भी करवा दूंगी, लेकिन सबसे पहले बेटा आपको ये लिखना आना चाहिए, क्योंकि इस पोर्शन में बच्चे सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो जब भी क्वेश्चन आता है इस तरीके का कि भाई आपको इनिशियल मोल्स दे देते हैं रिएक्शंस के और फिर आपको बोल देता है कि इक्विलिब्रियम पे ऐसा ऐसा हो जाएगा, अब बताओ के सी के पी या जो भी पूछता है उसमें क्या होगा, तो इसका एक एग्जाम्पल भी मैं आपको करवा देती हूँ। ध्यान से देखो बेटा, एक एग्जाम्पल है, इसमें क्या बोला है कि भाई एक रिएक्शन हो रही है, है ना, न्यूमेरिकल ना लिखते हुए पूरा समझा रही हूँ, जिसमें 2 मोल्स ऑफ एच टू है और 2 मोल्स ऑफ एन टू। क्या बेटा, 2 moles of N two and 2 moles of H two are taken in a closed vessel. ठीक है, एक क्लोज्ड वेसल लिया जहां पे 2 मोल्स ऑफ एच टू लिए हैं और 2 मोल्स ऑफ एन टू लिए हैं, और वो जो वेसल है, है ना, closed vessel of 5 litre capacity under suitable conditions. ये कॉन्सेप्ट समझाने के लिए बेटा मेरे को एक न्यूमेरिकल आपके साथ डिस्कस करना है ताकि आपका हर तरह का क्वेरी इस टाइप के न्यूमेरिकल से एकदम क्लियर हो जाए। तो अंडर सुटेबल कंडीशंस को लिया गया है, ठीक है, फॉर द रिएक्शन। और जब रिएक्शन, जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया, when the equilibrium is reached, when the equilibrium is reached, half moles, half moles of N2 is used up. यानी कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम रीच किया था तो N2 के साथ क्या हुआ बेटा, उसके हाफ मोल्स यूज्ड अप हो गए। और हमसे क्वेश्चन में पूछा है द इक्विलिब्रियम, यानी कि क्या equilibrium, equilibrium concentration of ammonia, यानी कि जब अमोनिया, जब ये रिएक्शन इक्विलिब्रियम अचीव करेगी तो अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी। सबसे पहले बेटा रिएक्शन लिखते हैं। क्या रिएक्शन है? N2 plus H2 is in equilibrium with 2 ammonia. Reaction हमने बैलेंस कर दिया। तो मैंने आपको पहला स्टेप क्या बताया, जब तक डिसोसिएशन एसोसिएशन का जिक्र ना करे कि भाई इतना परसेंट, परसेंटेज की टर्म्स में बात ना करे, आप सीधा सीधा इस एक्सप्रेशन को लिखते हुए अपना कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो। लेकिन आपको सिग्निफिकेंस क्लियर रखना है कि कौन सी चीज़ क्या रिप्रेजेंट कर रही है। अब आपके सामने ये रिएक्शन है, है ना, कि 2 मोल्स ऑफ N2 के हैं, 2 मोल्स H2 के हैं, और, अ, आपको इनिशियल जो भी दे रखा है उसके बेसिस पर आप IMC और EMC निकालो सबसे पहले। तो बेटा IMC और EMC का एक्सप्रेशन सबसे पहले लिखना है, क्योंकि उसके बाद आपको आइडिया लगेगा कि क्वेश्चन में क्या दे रखा है और क्या पूछा है। तो IMC मतलब जो भी उसके इनिशियल मोल है उसे डिवाइड कर दो उसके वॉल्यूम से। तो बेटा आपको क्वेश्चन में 2 मोल्स दे रखे हैं N2 के, 2 मोल्स दे रखे हैं H2 के। तो अगर बेटा आपको इनिशियल मोल N2 के दे रखे हैं 2, इनिशियल मोल H2 के दे रखे हैं दैट इज 2, तो अगर आपको IMC निकालना है, है ना, और वॉल्यूम कितना है उस वेसल का, दैट इज 5 लीटर, तो आप कैसे निकालोगे? बहुत इजी है। मैंने आपको क्या बताया, जो भी इनिशियल मोल्स है उनको वॉल्यूम से डिवाइड कर दो। तो भाई ये रहे N2 के इनिशियल मोल, कितने हैं बेटा 2, तो इस केस में क्या हो जाएगा 2/5, और 2/5 करेंगे तो यहाँ से क्या आ जाएंगे बेटा, इनिश-, IMC आ जाएगी, यानी कि जब रिएक्शन शुरू हुई थी तो उसकी इनिशियल मोलर कॉन्सेंट्रेशन क्या थी। तो 2/5 करेंगे तो यहाँ से आया 0.4, है ना, इधर से भी 2/5 करेंगे तो आया 0.4। ये क्या है, ये है इनिशियल मोलर कॉन्सेंट्रेशन, यानी कि जब रिएक्शन शुरू हुई थी तो इन रिएक्टेंट्स की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन क्या थी। अब हम बात करते हैं EMC। EMC क्या है, IMC minus stoichiometry into X। मैंने आपको लिखना सिखाया है ना, सेम फॉर्मूले से पहले लिखो फिर मैं आपको सिग्निफिकेंस बताती हूँ। तो EMC of रिएक्टेंट क्या है कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया तो इक्विलिब्रियम पे रिएक्टेंट कितना था। और ईएमसी ऑफ प्रोडक्ट का क्या मतलब है कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया तो प्रोडक्ट कितना था। तो लिख देते हैं भाई, क्या फॉर्मूला है इसका, IMC minus stoichiometry into X। तो एज इट इज बेटा आईएमसी कितना है, अभी अभी हमने निकाला है ना, आईएमसी कितना है N2 का 0.4 माइनस स्टोइशियोमेट्री कितनी है 1 इंटू एक्स। उसी तरीके से H2 का ईएमसी लिखो तो IMC minus stoichiometry into X। ये प्रोडक्ट है और प्रोडक्ट का ईएमसी लिखने का क्या तरीका है, स्टोइशियोमेट्री इंटू एक्स। तो यहाँ पे इसकी स्टोइशियोमेट्री 2 है इंटू एक्स। ये हमने एक्सप्रेशन लिख दिया। अब बेटा हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, the equilibrium concentration of ammonia is, और बेटा इक्विलिब्रियम पे, इक्विलिब्रियम पे अमोनिया कितना है 2x। ये 2x की वैल्यू हमसे पूछी गई है। अब ये 2x की वैल्यू अगर बतानी है तो हमें पहले पता चले x क्या है। तो बेटा x का सिग्निफिकेंस क्या है, सुनो बेटा, x रिएक्टेंट के लिए तो ये बताता है कि भाई उसका कितना कंज्यूम हो गया, और प्रोडक्ट के लिए बताता है कितना बना। तो बेटा क्वेश्चन में बोला था कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया आधे मोल N2 के यूज हो गए थे, तो N2 में ये x यही तो बता रहा है कि इस N2 की कितनी कॉन्सेंट्रेशन खत्म हो गई थी जब इक्विलिब्रियम अटेन किया, लेकिन x कॉन्सेंट्रेशन है और ये हाफ मोल दिए, तो ये x की वैल्यू तो क्वेश्चन में दे दी। तो x अगर हम बात करें, उसने क्या कहा कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया तो ये इक्विलिब्रियम की ही कंडीशन है। नाइट्रोजन के, इस नाइट्रोजन के आधे मोल यूज हो गए थे, आधे मोल यूज हो गए थे, तो कॉन्सेंट्रेशन कितनी यूज हो चुकी होगी, उसके लिए हम वॉल्यूम से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि ये x यही तो बता रहा है नाइट्रोजन कितना खर्च हुआ, यहां पर ये 3x यही तो बता रहा है हाइड्रोजन कितना खर्च हुआ। तो बेटा x कितना हो गया विद रिस्पेक्ट टू नाइट्रोजन, इसके मोल हमें दे रखे हैं, number of moles of nitrogen used up divide by जो वॉल्यूम है, वहां से x आ जाएगा, क्योंकि x तो कॉन्सेंट्रेशन है ना बेटा, मोलैरिटी, तो सिर्फ मोल को थोड़ी ना ले लेंगे सीधा सीधा, मोल को मोलैरिटी तब लेंगे जब वॉल्यूम 1 लीटर होगा। तो यहां पर बेटा कितने मोल यूज्ड अप बोले, हाफ, वॉल्यूम कितना है 5, तो देख लो बेटा यहां से हमारे पास कितना आ गया, x का वैल्यू आ गया 0.1।
देख लो बेटा ध्यान से, है ना। अब x का वैल्यू 0.1 है तो एट इक्विलिब्रियम हमसे अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन पूछी है जो कि 2x के बराबर है, और 2 इंटू ज़ीरो पॉइंट वन करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा 0.2। देख लो बेटा ध्यान से, जल्दी से। तो ये कॉन्सेप्ट था जो मुझे आपको समझाना था बेटा, और इस पे बेस्ड बहुत सारे न्यूमेरिकल आते हैं। अब बेटा उसके बाद जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है दैट इज फिफ्थ वन, और वो क्या है बेटा, वो आता है दैट इज अल्फा। अल्फा की एंट्री होती है, तो मैं आपको अल्फा के रिस्पेक्ट में भी एक्सप्रेशन लिखना बताऊंगी कि जब जब क्वेश्चन में अल्फा की टर्म्स में बात करता है तो अपन क्या करते हैं। तो अल्फा जिसे हम और क्या बोलते हैं बेटा, जिसे हम बोलते हैं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, है ना। यानी कि जब भी कोई रिएक्शन हो रही थी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, तो वहां पर किसके कितने मोल कंज्यूम हुए थे उसे हम क्या बोलते हैं बेटा, that is degree of dissociation. ये हमें क्या बता रहा है, ये हमें बता रहा है that is fraction of moles dissociated, dissociated और वी कैन से रिएक्टेड। कितने मोल्स डिसोसिएट हुए हैं या रिएक्ट हुए हैं, क्लियर। अगर इस अल्फा की एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए हो, दैट नंबर ऑफ जितने मोल्स रिएक्ट कर चुके हैं या डिसोसिएट हो चुके हैं, नंबर ऑफ मोल्स डिसोसिएटेड और we can say reacted is divided by initial number of moles. लेकिन हमें ये कहीं पे लिखना थोड़ी है, हमें इसका सिग्निफिकेंस समझना है, और इसका क्या सिग्निफिकेंस है वो मैं आपको बता देती हूँ। जब भी आपके सामने कोई रिएक्शन है, कैसी, N1A is in equilibrium with N2B plus N3C, तो यहाँ पे अगर आपको अल्फा की टर्म्स में, अगर परसेंट एसोसिएशन या परसेंट डिसोसिएशन की टर्म्स में क्वेश्चन में बात कर रहा है तो उसका एक्सप्रेशन अल्फा की टर्म में कैसे लिखते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। देखना बेटा ध्यान से। सबसे पहले आपके पास आईएमसी, तो आईएमसी तो वही होता है बेटा जो इनिशियल मोलर कॉन्सेंट्रेशन होती है, तो वो तो आप निकाल सकते हो क्योंकि भाई सी बराबर क्या है, initial moles of reactant divide by volume, है ना। लेकिन अगर ईएमसी लिखना है तो सबसे पहले क्या करो बेटा, ये जो सी है ना, सबसे पहले ए बी सी तीनों के लिए रिएक्टेंट के केस में C minus C alpha, product में सी अल्फा सी अल्फा।
क्लियर? क्योंकि ये सी अल्फा बता क्या रहा है, मान लो मैंने आपको 500 रुपए दिए, तो अल्फा का क्या सिग्निफिकेंस है? मैंने आपको कहा कि आपने, अ, 20% खर्च कर दिया, तो 20% क्या है? तो भाई बच कितना गया, जितना इनिशियल था माइनस 500 का 20%। ऐसे ही तो कैलकुलेट करोगे, और जितना खर्च हुआ है उतना बनेगा, इसलिए प्रोडक्ट में सी अल्फा सी अल्फा। अगर इसके एन वन मोल से एन टू मोल बन रहे हैं तो इसके एक मोल से कितना बनेंगे, तो दोनों प्रोडक्ट को इसके कॉफिशिएंट से डिवाइड कर दो। ये एक्सप्रेशन होता है बेटा इसके लिए लिखने वाला। और जब जब अल्फा की टर्म्स में बात करें आपको ये एक्सप्रेशन लिखना आना चाहिए। क्लियर? इसलिए मैंने आपको लिखवाया, क्योंकि जो, अ, केसी केपी कैलकुलेट करने वाले जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे लास्ट वाले कंटेंट से हो जाएंगे, लेकिन ये कहाँ यूज होता है वो बता देती हूँ। जब हमें निकालना होता है relation between KP alpha and total pressure, तब ये कॉन्सेप्ट यूज होता है, तब ये कॉन्सेप्ट यूज होता है। तो चलो एक एग्जांपल मैं आपको करके बता ही देती हूँ कि इस केस में क्या करते हैं। मान लो कोई रिएक्शन आपको दे रखी है, PCl5 is in equilibrium with PCl3 plus Cl2। Clear? इस रिएक्शन को नेक्स्ट स्लाइड पे लिख लेते हैं। क्या रिएक्शन है बेटा? PCl5 is in equilibrium with PCl3 plus Cl2। अब इस केस में मैंने आपको कह दिया कि भाई, अ, इसमें केपी अल्फा और टोटल प्रेशर का रिलेशन निकालो। तो बेटा अगर इनिशियल मोल कुछ दे देता है तो अच्छी बात है, नहीं देता है तो आप उसका सी मान लो 1 इनिशियल, ठीक है। ये हो गई इसकी आईएमसी। फिर इसका ईएमसी क्या हो जाएगा बेटा, जो मैंने अभी अभी लिखना सिखाया, 1 माइनस 1 अल्फा 1 अल्फा 1 अल्फा, इसका तो कॉफिशिएंट भी 1 है, दोनों से डिवाइड करेंगे तो 1 ही आएगा। तो यहां से क्या बचेगा, 1 माइनस अल्फा अल्फा अल्फा। अब इस केस में एक है ना फॉर्मेट होता है, आपको केपी अल्फा और टोटल प्रेशर में रिलेशन निकालना हो तो अब ये सबसे पहले क्या निकाल लो, सबसे पहले निकाल लो टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम। तो जब आप टोटल मोल्स निकालो तो एक चीज का खास ध्यान रखना कि जो गैस वाले हैं उन्हीं को गिनना, सॉलिड वाले को कंसीडर नहीं करना। तो कर लेते हैं 1 minus alpha plus alpha plus alpha, ये कैंसिल आउट, तो क्या आ गया बेटा टोटल मोल्स 1 प्लस अल्फा। अब बेटा according to Dalton's law of partial pressure, according to Dalton's law of partial pressure हम क्या लिख सकते हैं, partial pressure of PCl5 is equals to Mole fraction of PCl5 into total pressure. तो बेटा मोल फ्रैक्शन PCl5 का क्या हो जाएगा? PCl5 के मोल्स कितने? 1 माइनस अल्फा। टोटल मोल्स कितने? 1 plus alpha into total pressure. Same इसी तरीके से पार्शियल प्रेशर ऑफ PCl3 क्या हो जाएगा? Mole fraction of PCl3 into total total pressure. तो PCl3 के मोल्स कितने? अल्फा। टोटल मोल्स कितने? 1 plus alpha into total pressure. Same उसी तरीके से, सेम उसी तरीके से पार्शियल प्रेशर ऑफ क्लोरीन क्या हो जाएगा बेटा? Mole fraction of chlorine into total pressure. तो मोल फ्रैक्शन क्लोरीन का कितना है? Alpha, total moles 1 plus alpha into total pressure. तो हमें रिलेशन किसके बीच में निकालना है? KP, alpha and total pressure. तो अब क्या करेंगे? अब हम लिखेंगे केपी का एक्सप्रेशन। तो क्या होगा बेटा केपी? केपी कैसे लिखेंगे? दैट इज प्रोडक्ट का pressure, pressure of PCl3 into pressure of Cl2 divided by pressure of PCl5। और ये प्रेशर लिखना आप निकाल चुके हो Dalton's law of partial pressure के एक्सप्रेशन से। इसको पुट कर देते हैं तो कितना आ गया बेटा pressure of PCl3? Pressure of PCl3 ये रहा alpha upon 1 plus alpha into total pressure. Pressure of Cl2 कितना हो गया? Alpha upon 1 plus alpha into total pressure divided by pressure of PCl5 कितना हो गया? 1 minus alpha upon 1 plus alpha into total pressure. Total pressure total pressure से कैंसिल आउट हो गया, एक 1 प्लस अल्फा एक 1 प्लस अल्फा से कैंसिल आउट हो गया, तो बच क्या गया? 1 माइनस अल्फा 1 प्लस अल्फा। तो यहाँ से बच रहा है बेटा, देखना ध्यान से, that KP is equals to alpha into alpha alpha square, PT एक बच रहा है, नीचे क्या बच रहा है? 1 minus alpha upon 1 plus alpha. Into करो, A plus B into A minus B क्या होता है? A square minus B square, तो 1 माइनस अल्फा स्क्वायर। तो ये आ गया बेटा relation between KP total pressure and alpha. और हर केस में आपको यही मेथड अप्लाई करना है। इस पे बेस्ड क्वेश्चंस भी आए हुए हैं जिन्हें आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये हम मैं आपको सॉल्व भी करवाऊंगी, कहाँ पर बेटा? एक PYQ है इस पे बेस्ड, ठीक है बेटा। नेक्स्ट है बेटा इसी से रिलेटेड कंटेंट है ना, हालांकि उस पे NEET में क्वेश्चन बहुत कम आए हुए हैं, that relation between, relation between अल्फा है ना, अल्फा का क्या रिलेशन है with theoretical vapour density, theoretical vapour density जिसे कैपिटल डी से डिनोट करेंगे, एंड ऑब्जर्व्ड वेपर डेंसिटी जिसे हम स्मॉल डी से डिनोट करेंगे। हालांकि बेटा इस पे न्यूमेरिकल बहुत कम आए हुए हैं, लेकिन क्योंकि हम क्लास में करते हैं तो ये आपको बता देते हैं। क्या फॉर्मूला है बेटा? Alpha is equals to capital D minus small D upon N minus one upon N minus one into small D. यहाँ पे कौन सी चीज क्या रिप्रेजेंट कर रही है बेटा? अल्फा यही है degree of dissociation, capital D क्या है? थ्योरेटिकल वेपर डेंसिटी, जो भी आपका रिएक्टेंट है उसके मॉलिक्यूलर मास को टू से डिवाइड कर देना। डी क्या है? ऑब्जर्व्ड वेपर डेंसिटी, यानी कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया था तो उसका वेपर डेंसिटी कितना था, है ना। एन क्या है बेटा? Number of moles formed after dissociation of one mole compound. तो ये कॉन्सेप्ट है बेटा जिस पे भी आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस किया है। नेक्स्ट एक एक्सप्रेशन आता है बेटा, दैट इज रिएक्शन क्वेश्चंट। क्या बेटा? That is reaction quotient. Reaction quotient क्या होता है बेटा? जिसे हम क्यूसी से डिनोट करते हैं। जब भी किसी रिएक्शन ने, जब भी किसी रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन कर लिया हो और तब जब उसका एक्सप्रेशन हम लिखते हैं तो उसे हम कहते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। जब किसी भी पर्टिकुलर कंडीशन पे, यानी कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन ना किया हो और तब जब हम उसका एक्सप्रेशन लिखते हैं तो उसे हम कहते हैं दैट इज रिएक्शन क्वेश्चंट। उसे हम कहते हैं रिएक्शन क्वेश्चंट, यानी कि उस केस में रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम भी अटेन नहीं किया है किसी भी पर्टिकुलर कंडीशन पे जब हम एक्सप्रेशन लिखते हैं। ठीक है, तो इसका एक एग्जांपल बता देती हूँ बेटा। मान लो रिएक्शन है A is in equilibrium with B plus C, तो जब रिएक्शन पाँच मिनट हो चुके थे तो कॉन्सेंट्रेशन थी मान लो टू थ्री फोर, और जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया तो कॉन्सेंट्रेशन थी वन फाइव फाइव मान लो, है ना। तो अब इस केस में Q और क्यूसी और केसी में क्या डिफरेंस है वो देख लो बेटा। एक्सप्रेशन वही है जैसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन लिखते हैं इक्विलिब्रियम पे। तो अब इस केस में केसी का एक्सप्रेशन क्या होगा? Same active mass of B into C upon A, लेकिन यहां पर कॉन्सेंट्रेशन कौन सी आएगी बेटा? इक्विलिब्रियम वाली। तो क्या लिखोगे? फाइव इंटू फाइव अपॉन वन, यहां से आ गया ट्वेंटी फाइव।
सेम उसी तरीके से बेटा क्यूसी का एक्सप्रेशन क्या होगा, जब रिएक्शन किसी भी पर्टिकुलर कंडीशन पे है, यानी कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन नहीं किया है, तो क्या आ जाएगा three into four by two, तो यहाँ से आ गया सिक्स। तो ये क्या है, ये है रिएक्शन क्वेश्चंट। अब इस केस में बेटा जब भी कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम में होता है, क्या बेटा, जब भी कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम में होता है और वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, तो कोई भी सिस्टम इक्विलिब्रियम में आना चाहेगा। तो अगर क्यूसी की वैल्यू, अगर क्यूसी की वैल्यू केसी से कम है, क्यूसी क्या है भाई, रिएक्शन क्वेश्चंट, क्यूसी की वैल्यू अगर केसी से कम है तो क्यूसी केसी के बराबर आना चाहेगा। क्यों? क्योंकि कोई भी सिस्टम सबसे ज़्यादा स्टेबल इक्विलिब्रियम में होता है, तो उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, अपने प्रोडक्ट का वैल्यू बढ़ाना पड़ेगा। और प्रोडक्ट का वैल्यू बढ़ाने के लिए रिएक्शन को कौन से डायरेक्शन में चलाया जाए जिससे प्रोडक्ट ज़्यादा बने, फॉरवर्ड। तो रिएक्शन कौन से डायरेक्शन में जाएगी, प्रिफर्स फॉरवर्ड डायरेक्शन। वहीं पे बेटा, वहीं पे बेटा अगर क्यूसी का वैल्यू केसी से ज़्यादा है, अगर रिएक्शन क्वेश्चन का वैल्यू केसी से ज़्यादा है, तो उस केस में क्या होगा, क्यूसी अगर ज़्यादा है तो सिस्टम तो स्टेबल कब है, इक्विलिब्रियम में, तो उसके लिए उसको केसी के बराबर आना पड़ेगा। तो उसकी वैल्यू अगर कम करनी है, अगर क्यूसी की वैल्यू अपनी कम करनी है तो प्रोडक्ट को कम किया जाए और रिएक्टेंट को बढ़ाया जाए, और रिएक्टेंट की अगर मात्रा हमें ज़्यादा चाहिए तो रिएक्शन कौन से डायरेक्शन में चलेगा, बैकवर्ड। तो यहाँ पे रिएक्शन का डायरेक्शन क्या होगा बेटा, बैकवर्ड। और अगर क्यूसी केसी के बराबर है तो रिएक्शन स्टेबल है, यानी कि वो इक्विलिब्रियम पे है। क्लियर बेटा? Last but not the least concept, one of the most important concept, that is Le Chatelier's principle, जिसको ला शातले प्रिंसिपल भी बोलते हैं। क्या बेटा? ली चैटेलियर्स प्रिंसिपल। उसके क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देती हूँ। भाई क्या कहा था ली चैटेलियर्स जी ने, है ना, उन्होंने कहा था कि कोई भी रिएक्शन, कोई भी सिस्टम जब इक्विलिब्रियम में होता है तो वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। अगर वो बहुत ज़्यादा स्टेबल है तो उस केस में अगर आप उसमें कोई एक्सटर्नल चेंज अप्लाई करते हो तो इक्विलिब्रियम उसका जस्ट रिवर्स करेगा to nullify that change, to neutralise that change. Clear? तो अब इस केस में इसमें कुछ फैक्टर्स हैं जो कि इक्विलिब्रियम को अफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहला फैक्टर हम डिस्कस करने जा रहे हैं, that is effect of concentration. यानी कि हम जानते हैं कि कॉन्सेंट्रेशन से क्या इफेक्ट पड़ सकता है। तो रिएक्शन आपके सामने लिखी हुई है बेटा, है ना। मैं रिएक्टेंट प्रोडक्ट, रिएक्टेंट प्रोडक्ट को आर और पी से डिनोट कर रही हूँ, ठीक है। अब आप बताओ, सिस्टम ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में है, सिस्टम ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में है और आप रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा रहे हो या प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा रहे हो या रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को कम कर रहे हो या प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को कम कर रहे हो, तो इक्विलिब्रियम क्या करेगा? इक्विलिब्रियम जस्ट उसका रिवर्स करेगा, उस चेंज को नलीफाई करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए। क्लियर? तो सेम इसी तरीके से यहाँ पे देखना बेटा, अगर रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ाया जा रहा है तो इक्विलिब्रियम क्या करेगा? इक्विलिब्रियम क्या करेगा? इस रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को कम करेगा। और अगर इस रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को कम करना है तो रिएक्शन कौन से डायरेक्शन में जाएगी, है ना? रिएक्टेंट को बढ़ाया गया है, रिएक्टेंट को कम करना है तो रिएक्शन को इस डायरेक्शन में चलना पड़ेगा क्योंकि ये कंज्यूम हो और ये बने। तो इस केस में रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन को प्रिफर करेगी। अगर प्रोडक्ट बढ़ा रहे हो, प्रोडक्ट को बढ़ा रहे हो और प्रोडक्ट को कम करना है, इक्विलिब्रियम जस्ट रिवर्स करेगा, बस इतना ध्यान रखो। तो प्रोडक्ट को बढ़ाया अगर जा रहा है तो इक्विलिब्रियम इसको कम करना चाहता है। अगर प्रोडक्ट की मात्रा हमें कम चाहिए तो हम रिएक्शन को बैकवर्ड डायरेक्शन में ले जाएंगे ताकि ये कंज्यूम हो और ये बने। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा? बैकवर्ड। सेम इसी तरीके से बेटा अगर रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को कम किया जा रहा है तो इक्विलिब्रियम इसको बढ़ाना चाहेगा और बढ़ाने के लिए बैकवर्ड। एंड सेम लास्ट वाला बेटा आप देख लेना, फॉरवर्ड ही आएगा। ये फैक्टर्स याद रखो बेटा, यहां से क्वेश्चन आ सकता है, है ना। नेक्स्ट फैक्टर बेटा, कोई भी सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, ठीक है, और उस केस में आप क्या कर रहे हो, मान लो प्रेशर को बढ़ा रहे हो या वॉल्यूम को कम कर रहे हो, तो इतना क्लियर रखना that effect of increasing pressure, है ना, प्रेशर को बढ़ाना is equals to effect of decreasing volume. Same effect होगा बेटा, डिक्रीजिंग वॉल्यूम। तो अगर आप प्रेशर को बढ़ा रहे हो तो उस केस में इक्विलिब्रियम क्या करेगा, वो रिएक्शन को शिफ्ट करेगा towards lesser number of equilibrium shifts. Reaction का डायरेक्शन बता देते हैं, towards lesser number of moles. बस ये ट्रिक याद रखो बेटा, ये की पॉइंट्स मैं आपको लिखवा दे रही हूँ, है ना। एग्जाम्पल भी डिस्कस कर लेंगे, एक एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं। मान लो रिएक्शन थी N two plus three H two is in equilibrium with two ammonia, है ना, मोल्स गैस के काउंट होते हैं। अगर इस रिएक्शन में प्रेशर बढ़ाया जा रहा है, प्रेशर बढ़ाया जा रहा है, इंक्रीजिंग प्रेशर किया जा रहा है, तो रिएक्शन किधर जाएगी, towards lesser number of mole. तो इधर दो मोल है, इधर वन प्लस थ्री चार मोल है, तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी।
नेक्स्ट इफेक्ट बेटा, that is effect of temperature. Effect of temperature, है ना। तो ये इफेक्ट दो अलग-अलग केसेस के लिए है। एक बेटा that is for exothermic reaction, है ना, एक्सोथर्मिक, और एक है एंडोथर्मिक। तो अगर प्रेशर, अगर टेम्परेचर बढ़ाया जाए, on increasing temperature, on temperature increasing, अगर टेम्परेचर को इंक्रीज किया जाए तो अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक है तो reaction already high amount of heat release होती है और रिलीज होगी तो रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन प्रीफर करेगी, रिवर्स डायरेक्शन में चलने लग जाएगी। और एंडोथर्मिक रिएक्शन में तो already high amount of heat required होता है और उस केस में अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हो तो वो उसके लिए फेवरेबल है और रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। नेक्स्ट बेटा fourth effect, that is effect of inert, inert gas addition, effect of inert gas addition, है ना। इसकी दो कंडीशन है, एक एट कांस्टेंट प्रेशर और दूसरा दैट एट कांस्टेंट वॉल्यूम। तो बेटा कांस्टेंट वॉल्यूम पे अगर आप इनर्ट गैस को ऐड कर रहे हो तब रिएक्शन में कोई चेंज नहीं होने वाला, और अगर आप इनर्ट गैस को ऐड कर रहे हो एट कांस्टेंट प्रेशर तो उस केस में reaction shifts towards, reaction shifts towards higher number of moles. किस तरफ जाएगी बेटा? रिएक्शन शिफ्ट होगी हायर नंबर ऑफ मोल्स की तरफ। क्लियर है बेटा? Last but not the least, that is effect of catalyst, है ना। तो बेटा कैटलिस्ट का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता इक्विलिब्रियम पे। क्यों? क्योंकि बेटा एरो पे अगर कैटलिस्ट लिखा हुआ रखा हुआ है तो अगर वो फॉरवर्ड डायरेक्शन की रेट को बढ़ा रहा है तो वो बैकवर्ड डायरेक्शन की रेट को भी बढ़ाएगा, और दोनों डायरेक्शन में अगर रेट बराबर बढ़ रही है तो इक्विलिब्रियम पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। क्लियर है बेटा? तो ये मैंने आपके साथ सारे इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स डिस्कस कर दिए ऑफ इक्विलिब्रियम। अब हम स्टार्ट करते हैं बेटा numericals. Clear? Previous year question, most expected questions, अब इन्हें डिस्कस करते हैं।
तो देखना बेटा क्या बोला है इस क्वेश्चन में। सबसे पहले क्वेश्चन में बोला हुआ है बेटा, ये जहां पर भी बॉक्स बना हुआ है ना, समझ जाना ये इक्विलिब्रियम का साइन है बेटा, ये ये इक्विलिब्रियम का साइन है, है ना। क्या बोला है बेटा क्वेश्चन में, that a 20 litre container at 400 kelvin contains CO2 at pressure 0.4 atm and excess of strontium oxide neglect the volume of solid. The volume of the container is now decreased by moving the movable piston fitted in the container. The maximum volume of the container when pressure of CO2 attains the maximum value will be. आपको रिएक्शन भी दे रखी है बेटा, रिएक्शन क्या दे रखा है बेटा? आप क्वेश्चन की लैंग्वेज इतनी घुमा फिरा के देता है कि आप कंफ्यूज हो जाते हो, पता नहीं बोला क्या। पर ध्यान से देखो बेटा, ये तो आपको पता है कि सॉलिड के रिस्पेक्ट में इक्विलिब्रियम अटेन होता ही नहीं है, उसका तो एक्टिव मास ऑलरेडी वन हो जाता है। तो जो हमारा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन होगा वहां से कहीं ना कहीं हमें डायरेक्टली CO2 का प्रेशर मिल जाएगा। देखो बेटा ध्यान से, रिएक्शन हमारे पास क्या है, that SrCO3 in solid state is in equilibrium with SrO in solid state plus CO2 in gaseous state. यहां पर हमें बेटा Kp का वैल्यू दे रखा है, किसका बेटा, Kp का, and Kp is given 1.6 ATM। ठीक है, हमें Kp का वैल्यू दे रखा है। अगर इस रिएक्शन के लिए मैं Kp का एक्सप्रेशन लिखूं तो वो क्या हो जाएगा बेटा, that Kp is equals to, क्योंकि ये सॉलिड स्टेट में है तो इसको तो हम इंक्लूड ही नहीं करेंगे, that is equals to pressure of CO2। Kp का वैल्यू अगर 1.6 दे रखा है तो हमारे पास pressure of CO2, final pressure of CO2 आ गया, that is 1.6 ATM। And according to the language of question हमें दे रखा है बेटा initial volume that is 20 litre and initial pressure हमें दे रखा है दैट इज 0.4 ATM और उसका वॉल्यूम डिक्रीज हुआ है। हमसे यही पूछा गया है that the maximum volume of the container, जब उसका प्रेशर अटेन कितना हो गया बेटा, मैक्सिमम वैल्यू, तो वो हमने निकाल लिया मैक्सिमम कितना है। अब यहाँ पर बेटा इक्विलिब्रियम और स्टेट्स ऑफ मैटर को इंक्लूड करके आपसे पूछा है, तो अगर आपके पास initial volume, final initial volume, initial pressure है, फाइनल प्रेशर है, तो आप निकाल सकते हैं बेटा via P one V one is equals to P two V two. P one V one का वैल्यू आपको दे रखा है, पी टू का वैल्यू आपको दे रखा है 1.6, वी टू का वैल्यू आपसे पूछा है, तो यहाँ से आपके पास वी टू का वैल्यू आ गया 5 लीटर। देख लो बेटा ध्यान से, the correct answer will become that is 5 litre.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा ध्यान से, आपको रिएक्शंस दे रखी है बेटा इक्विलिब्रियम में, है ना, ये सब साइन इक्विलिब्रियम के बेटा जहां पर भी बॉक्स बना हुआ है, ठीक है, ये रिएक्शंस इक्विलिब्रियम में है। आपको तीन रिएक्शंस दे रखी है और आपसे फाइनल रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है। तो मैंने आपको क्या बताया बेटा, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, अगर chemical equilibrium से क्वेश्चन आया तो इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चंस आएंगे। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या थे, मैंने आपको बताया कि अगर आपने रिएक्शन को इक्विलिब्रियम में रिवर्स किया है तो उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इनवर्स हो जाएगा। अगर आपने रिएक्शंस को ऐड किया है तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट किया है तो डिवाइड हो जाएगा, अगर किसी से मल्टीप्लाई किया है तो वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की पावर में चला जाएगा। अब यहाँ पर बेटा ये तीनों रिएक्शन से अगर आपको फाइनल रिएक्शन लेके आनी है तो सेम चीज मैंने आपको थर्मोडायनामिक्स में भी बताई थी कि इस फाइनल रिएक्शन को ध्यान से देखो और ढूंढो कि इसमें ऐसा क्या है जो इनमें प्रेजेंट है और इसमें नहीं है। जैसे कि बेटा नाइट्रोजन को ध्यान से देखो, नाइट्रोजन इस ओरिजिनल रिएक्शन में नहीं है। क्लियर? अगर नाइट्रोजन ओरिजिनल रिएक्शन में नहीं है मतलब हमें इसकी जरूरत नहीं है, और अगर हमें इसकी जरूरत नहीं है तो हम इसको रिवर्स करके ऐड कर देंगे। क्या बेटा, इसको रिवर्स करके ऐड कर देंगे। तो हमने फर्स्ट रिएक्शन को क्या किया, रिवर्स। जब हम इसको रिवर्स करेंगे तो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा, one upon K one, it's equilibrium constant get inverse. अब देखो बेटा ध्यान से, यहां पर वाटर मॉलिक्यूल थ्री है और वाटर मॉलिक्यूल सिर्फ एक ही रिएक्शन में प्रेजेंट है। तो अगर हमें तीन वाटर मॉलिक्यूल चाहिए तो हम क्या करेंगे, इस पूरी रिएक्शन को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमारे पास ये रिएक्शंस आ गई बेटा तीनों, तो ये के थ्री की पावर थ्री हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जिससे मल्टीप्लाई किया है वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की पावर में चला जाएगा। तो ये आ गए आपके पास वन टू एंड थ्री रिएक्शंस। तीनों को अगर ऐड करोगे तो अब आपके पास ये फाइनल रिएक्शन इजीली आ जाएगी। तो उस केस में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को आप क्या करोगे, अगर तीनों को ऐड किया है, ऑन एडिंग वन टू एंड थ्री, तो सबसे पहले तो हमने वन को पहले रिवर्स किया है तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वहीं इन्वर्स कर दिया, प्लस सेकेंड रिएक्शन को एज इट इज रखा और थर्ड रिएक्शन को हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया है और फर्स्ट को रिवर्स किया है और उसके बाद हमने तीनों को ऐड कर दिया। तो फिर इनका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा बेटा, फर्स्ट वाला हो गया वन अपॉन के वन, सेकेंड वाला हो गया के टू एंड थर्ड वाला हो गया के थ्री का Q C. That's the answer बेटा, जहां पे भी ये आंसर आ रहा है ये हमारा करेक्ट आंसर है। देख लो बेटा, तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, वो हर कॉन्सेप्ट जो मैंने आज आपको बताया पूरे chemical equilibrium में, अब वो हम पोर्शन डिस्कस कर रहे हैं जहां से आया हुआ है। तो ऑल्टरनेट चलता है बेटा, 2017 में आया था क्वेश्चन इससे, फिर 2015 में भी देखो बेटा ध्यान से chemical equilibrium पे सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आया हुआ है। तो यहाँ पर भी इस रिएक्शन को मैं इक्विलिब्रियम में रिप्रेजेंट कर देती हूँ। अब ध्यान से देखना बेटा क्या बोला है, if the equilibrium constant for N2 plus O2 is in equilibrium with 2NO is K। अगर इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट K है तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इस रिएक्शन का क्या होगा? ध्यान से देखना बेटा, इस रिएक्शन से ये रिएक्शन लाने के लिए सिंपली क्या करना है, इस रिएक्शन को मल्टीप्लाई करना है वन बाय टू से, यानी कि टू से डिवाइड करना है। तो हमने क्या किया, रिएक्शन, हमने फर्स्ट रिएक्शन को is multiply is multiply by one by two, तो वो क्या होगा बेटा, यहाँ पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की पावर में चला जाएगा। तो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा, के की पावर वन बाय टू, जिसे हम और क्या लिख सकते हैं बेटा, रूट के। तो देख लो बेटा कहाँ पर ये आंसर है, ये वन बाय टू है बेटा, ये टू बाय टू दिख रहा है, that will be the correct answer. Clear है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा क्या दिया है, that if the value of equilibrium constant for a particular reaction is this, अगर किसी पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का वैल्यू दे रखा है कितना, that is 1.6 into ten to the power twelve, तो उसने कहा then equilibrium, at equilibrium the system will contain, तो सिस्टम में ज्यादा क्या प्रेजेंट होगा। तो अब बेटा ध्यान से देखो, अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का वैल्यू टेन टू द पावर थ्री से मोर पॉजिटिव है तो इस केस में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन जब हम लिखते हैं तो क्या एक्सप्रेशन होता है बेटा, concentration of products raise to the power the stoichiometry divided by concentration of reactants raise to the power the stoichiometry. तो जब रिएक्शन उस इक्विलिब्रियम पॉइंट पे होगी, अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बहुत ज्यादा पॉजिटिव आ रहा है टेन टू द पावर, मतलब प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा रही होगी, दैट्स द आंसर। तो उस टाइम पे रिएक्शन में ज्यादातर क्या प्रेजेंट है, रिएक्शन में ज्यादातर प्रोडक्ट्स प्रेजेंट हैं। तो ध्यान रखना बेटा कि अगर केसी का value more than ten to the power three है तो रिएक्शन में मोस्टली क्या प्रेजेंट है, प्रोडक्ट्स प्रेजेंट हैं। अगर रिएक्शन में केसी का वैल्यू टेन टू द पावर माइनस थ्री से कम है तो उस रिएक्शन में मोस्टली क्या प्रेजेंट है बेटा, रिएक्टेंट्स प्रेजेंट है। देख लो बेटा ध्यान से, क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा ध्यान से, that for the reversible reaction, ये रिएक्शन आपके सामने है बेटा, N two plus three H two forms two ammonia plus heat, the equilibrium shift in forward direction. इस केस में ये रिएक्शन इक्विलिब्रियम में है, और बेटा अगर प्रोडक्ट के साथ हीट दे रखी है यानी कि ये रिएक्शन कैसी है, ये रिएक्शन है बेटा दैट इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अगर ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो इस केस में आपको पता है क्या क्या सुटेबल कंडीशंस होती हैं जिससे रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाए। टेम्परेचर वाला तो बाहर हो जाएगा ये फैक्टर, ठीक है। अब देखते हैं बाकी फैक्टर। तो उसने पहला क्या बोला, by increasing the concentration of ammonia. अगर अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते हो तो अमोनिया तो प्रोडक्ट है, तो इक्विलिब्रियम क्या करेगा, जस्ट रिवर्स करेगा। इक्विलिब्रियम इसकी कॉन्सेंट्रेशन को कम करना चाहेगा, और अगर इसकी कॉन्सेंट्रेशन को कम करना है तो रिएक्शन का डायरेक्शन बैकवर्ड होगा। तो ये ऑप्शन कंपटीशन से बाहर। By decreasing the pressure, pressure कम करने पे क्या होगा भाई, प्रेशर बढ़ाने पर रिएक्शन किस तरफ जाती है, towards lesser number of moles. तो प्रेशर डिक्रीज करने पर रिएक्शन किस तरफ जाएगी, towards higher number of moles. यहाँ पर चार मोल है, यहाँ पर दो, तो इस केस में भी रिएक्शन का direction backward. By decreasing the concentration of nitrogen and hydrogen, अगर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज करते हैं तो इक्विलिब्रियम चाहेगा बढ़ाना, और अगर रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाना है तो रिएक्शन का direction backward. By increasing pressure and decreasing temperature, exothermic reaction है, टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे तो बिल्कुल फॉरवर्ड जाएगी, और प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो towards lesser number of mole जो कि प्रोडक्ट साइड है, तो इस केस में रिएक्शन जाएगी फॉरवर्ड डायरेक्शन में। So correct answer here will become option D. Next question देखेंगे बेटा ध्यान से क्या बोला है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दैट इज, ये तो केमिक आयनिक इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन आ गया, इसे आयनिक में डिस्कस करेंगे। हाँ, क्या क्वेश्चन है बेटा देखना ध्यान से। Given that equilibrium constant for the reaction, आप देखो बेटा अगर chemical equilibrium से क्वेश्चंस आए हुए हैं तो सबसे ज्यादा questions characteristics of equilibrium constant से आए हुए हैं, इसलिए मैंने आपको उसके स्टेटमेंट तक लिखवाए हैं। ठीक है बेटा, क्या बोलता है ये, दैट कि अगर कोई रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमें दे रखा है, किसका दे रखा है बेटा ध्यान से देखना, two S O two plus O two is in equilibrium with two S O three has a value of two seventy eight। इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आपको दे रखा है टू सेवेंटी एट।
at a particular temperature. What is the equilibrium constant for the following reaction at same temperature? इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है। तो पहली बात बेटा, ये रिएक्शन आएगी कैसे? ये रिएक्शन आएगी अगर इस रिएक्शन को रिवर्स करके टू से डिवाइड किया जाए, है ना। तो क्या किया बेटा, equation one is reverse and divide by या multiply by divide by two, और we can say multiply by one by two, ठीक है। तो इस केस में अगर इस रिएक्शन को रिवर्स करते हैं तो क्या हो जाएगा बेटा, टू से डिवाइड करके SO3 is in equilibrium with SO2 plus half O2। तो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा? हाँ, सबसे पहले तो रिवर्स किया है तो रेसिप्रोकल वन अपॉइंट टू सेवेंटी एट और मल्टीप्लाई वन बाय टू से किया है तो वो पावर में चला जाएगा। देख लो बेटा ध्यान से, and that will be the answer. Clear? इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन सी। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा क्या है, दैट अगेन आपको रिएक्शंस दे रखी है। Given the reaction between two gases represented by A2 and B2 to give the compound AB. ये रिएक्शन है बेटा A2 B2 के साथ रिएक्ट कर रहा है, 2AB का फॉर्मेशन कर रहा है। एट इक्विलिब्रियम द कॉन्सेंट्रेशन, इक्विलिब्रियम पे A2 B2 और AB की कॉन्सेंट्रेशन भी दे रखी है। आपसे पूछा है if the reaction takes place in a sealed vessel then the value of Kc is, Kc की वैल्यू क्या होगी? बेटा रिएक्शन ऑलरेडी इक्विलिब्रियम में है तो आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन लिखना आता है? बिल्कुल आता है। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन क्या होगा बेटा इस रिएक्शन को देखते हुए, दैट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए बी का power two is divided by concentration of A two into concentration of B two. ये नहीं भूलना है, raise to the power of their stoichiometry. तो ए बी का वैल्यू कितना है बेटा, two point eight into ten to the power minus three whole the power two divided by A two and B two कितना है, three point zero into ten to the power minus three and four point two into ten to the power minus three. देख लो बेटा, ten to the power minus three minus three तो पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या बच गया देख लो बेटा, है ना। तो two point eight divide by four point two, one point nine, two point one into, तो यहाँ से सॉल्व करोगे बेटा तो आपके पास वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू आ जाएगा। नॉर्मल केसी के केपी के एक्सप्रेशन है, कुछ बहुत अलग नहीं है बेटा। मैक्सिमम क्वेश्चन केसी केपी उसके अलावा डिटर्मिनेशन ऑफ मोलर कंसंट्रेशन और सबसे ज्यादा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के एक्सप्रेशन से है, अगर chemical equilibrium से क्वेश्चन आया है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, फॉर द रिएक्शन, आपको एक रिएक्शन दे रखी है, है ना, क्या रिएक्शन है? N two plus O two is in equilibrium. क्या रिएक्शन है बेटा? N two plus O two is in equilibrium with two N O. The equilibrium constant is K one and equilibrium constant is K two for the reaction. दो रिएक्शन दे रखी हैं बेटा, दोनों के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है और हमसे एक थर्ड रिएक्शन के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन पूछा है। N two plus O two, two N O two, two N O plus O two का टू एन ओ टू, क्लियर। और थर्ड रिएक्शन दिए N O two is in equilibrium with half N two plus O two का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा। तो ध्यान से देखो बेटा, सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमें करना क्या है। हमारे पास कौन सी दो रिएक्शंस है, पहले उन्हें नोट डाउन करते हैं। N two plus O two is in equilibrium with two N O और इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मुझे दिया है के वन। और दूसरी रिएक्शन है two N O plus O two is in equilibrium with two N O two और इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मुझे दिया है के टू। अब इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा, तो सबसे पहले ध्यान से देखो कि इस रिएक्शन को लेकर कैसे आओगे। फाइनल रिएक्शन क्या है? N O two is in equilibrium with half N two plus O two. तो ध्यान से देखना बेटा, फर्स्ट रिएक्शन में यहाँ पर एन ओ टू प्रेजेंट है, हाँ एन ओ टू है, इधर एन ओ नहीं है, और अगर एन ओ को रास्ते से हटाना है तो क्या करना पड़ेगा बेटा, किसी ना किसी एक रिएक्शन को रिवर्स करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, सेकेंड रिएक्शन को रिवर्स कर दिया, है ना, सेकेंड रिएक्शन को रिवर्स कर दिया और टू एन ओ टू नहीं चाहिए, एक ही चाहिए। तो हमने क्या किया, second reaction, second reaction is reverse and multiply by one by two and then add one plus two, तो आपके पास ये रिएक्शन आ जाएगी। करके देख लो बेटा, चाहे ट्राई करके देख लो, सेम रिएक्शन आपके पास आ जाएगी। और अगर ये चेंजेस आपने अप्लाई किए हैं तो इस केस में आंसर में क्या होगा, आंसर में आप रिवर्स करके दोनों रिएक्शंस को ऐड कर रहे हो, तो आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, दैट इज <clears throat> तो फाइनल रिएक्शन यही आएगा ना, two N O two half N two plus O two, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इसको अगर वन बाई टू से मल्टीप्लाई किया, नहीं कुछ तो गड़बड़ हो रही है, हम्म, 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 हम्म।
इसमें बेटा रिएक्शन वन को भी हम वन बाय टू से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें एन टू कितना चाहिए, एन टू हमें चाहिए यहाँ पर, दैट इज हाफ। तो equation one is also multiply by one by two. उसके बाद हमें ये फाइनल रिएक्शन मिलेगी। तो यहाँ पर जो फाइनल इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा, क्योंकि रिएक्शन रिवर्स हुई है और वन बाय टू से मल्टीप्लाई हुई है, so there equilibrium constant will become that 1 upon K1 into K2 whole the power 1 by 2. Okay बेटा, देख लो ध्यान से, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या है बेटा, that is in which of the following reaction KC and KP are not equal. क्या पूछा है बेटा क्वेश्चन में, इनमें से कौन सी रिएक्शन में K, KC और KP इक्वल नहीं है। बेटा क्या रिलेशन हमने आज पढ़ा, that KP is equals to KC into RT की पावर डेल्टा एन जी। जिसका भी डेल्टा एन जी जीरो होगा KP KC के बराबर होगा, और अगर डेल्टा एन जी जीरो नहीं होगा तो उस केस में KP KC के बराबर नहीं होगा। तो सिर्फ डेल्टा एन जी निकाल लो बेटा। यहाँ पर आप डेल्टा एन जी निकालोगे तो moles of gaseous product minus moles of gaseous product reactant zero. यहाँ पर अगर आप डेल्टा एन जी निकालोगे तो वो भी जीरो आ रहा है, है ना। यहाँ पर आप डेल्टा एन जी निकालोगे, देखो बेटा ध्यान से, moles of gaseous product minus moles of gaseous reactant, वो भी जीरो आ रहा है, है ना। तो ये भी जीरो आ रहा है बेटा। इस केस में देखो बेटा डेल्टा एन जी कितना आ रहा है, moles of gaseous product minus moles of gaseous reactant, delta N G one आ रहा है। तो इस रिएक्शन में केसी केपी के बराबर नहीं होगा। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या बोला है, that the reaction 2A plus B is in equilibrium with 3C। ये रिएक्शन है बेटा, 2A plus B is in equilibrium with 3C plus D is begin with the concentration of A and B both at the initial value of 1.00 molar. उनकी इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन हमें दे रखी है, that is 1.00 molar. When equilibrium is reached, the concentration of D is measured and found to be 0.25 molar. जब इक्विलिब्रियम रिएक्शन ने रीच किया तो जो D था हमारा प्रोडक्ट वो 1.00 मोलर था। The value of equilibrium constant for the reaction. बेटा रिएक्शन देखो, 2A plus B is in equilibrium with 3C plus D.
मैंने आपको क्या बताया, जब भी ऐसा क्वेश्चन हो सबसे पहले आईएमसी ईएमसी का एक्सप्रेशन लिखो, और ए एंड बी दोनों का आईएमसी का वैल्यू आपको दे रखा था 1 और 1 मोलर। बेटा ईएमसी का एक्सप्रेशन मैंने आपको लिखना सिखाया कितना, दैट इज इसका IMC minus stoichiometry into X, IMC minus stoichiometry into X, stoichiometry into X, stoichiometry into X. Clear है? अब इस केस में क्वेश्चन की लैंग्वेज ने आपको सीधा सीधा क्या बोला है, दैट कि जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया, जब रिएक्शन ने इक्विलिब्रियम अटेन किया तो जो डी था ना वो इतना था, तो डी कितना था, इतना था। क्या क्वेश्चन ने क्लियर नहीं बता दिया कि एक्स की वैल्यू 0.25 है? देख लो बेटा, अगर x की वैल्यू 0.25 है तो इन चारों में x की वैल्यू पुट करके आपके पास ए बी सी डी आ जाएगा। और यहाँ पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन क्या होगा बेटा, that K C is equals to concentration of C की पावर 3 इंटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डी, है ना, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी की power 3 into concentration of D upon concentration of A की power 2 into concentration of B. देख लो बेटा ध्यान से, क्लियर। अब इस केस में x की वैल्यू पुट करने के बाद तो C और D कितना है बेटा, C है 3x, तो 3 इंटू 0.25 करेंगे, है ना, तो यहां से कितना आ जाएगा बेटा, 3 इंटू 0.25 यानी कि 0.75 का होल क्यूब। D कितना है 0.25 डिवाइडेड बाय A कितना है बेटा, 1 माइनस टू एक्स, तो 2 इंटू 0.25 0.5, 1 माइनस 0.5 0.5, तो ये हो गया 0.5 का स्क्वायर। और b कितना है बेटा, that is 1 minus 0.25, that is 0.75। अब देख लो बेटा कौन सा रिलेशन इससे मैच कर रहा है, देख लो वही आपका आंसर हो जाएगा। So here the correct answer will become option B. Hmm, clear है बेटा? सेम वही आईएमसी ईएमसी का एक्सप्रेशन लिखकर हमने रिलेशन निकाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा क्या बोला है, the value of equilibrium constant for of the reaction, है ना, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का वैल्यू इस रिएक्शन के लिए हमको दे रखा है। रिएक्शन देखना बेटा ध्यान से, H I is in equilibrium with half H two plus half I two, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमें 8.0 दे रखा है। The equilibrium constant of the reaction, इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा? तो रिएक्शन को क्या किया है बेटा, ये देख लो बस, H two and I two is in equilibrium with two H I. यहां से ये रिएक्शन लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को रिवर्स करना पड़ेगा और मल्टीप्लाई बाय 2 करना पड़ेगा। देख लो बेटा ध्यान से, तो ये रिएक्शन आ जाएगी। तो equation 1 is multiply by 2 and reversed. तो बेटा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई किया पावर में चला जाएगा, रिवर्स किया इनवर्स हो जाएगा। तो क्या आ गया बेटा? One upon sixty four, that will be the answer. Clear है बेटा? बहुत ही सिंपल अप्रोचेज है, वही सिर्फ तीन चार फैक्टर इंपॉर्टेंट है। ली चैटलियर्स प्रिंसिपल, केपी केसी का रिलेशन, आईएमसी ईएमसी का एक्सप्रेशन और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। अगर chemical equilibrium से क्वेश्चन आया तो इन्हीं टॉपिक्स पे उठकर आएगा और इन टॉपिक्स को आप अच्छे से रिवाइज कर सकते हो जो तरीका मैंने आपको बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्या बोला है? एक रिएक्शन है इक्विलिब्रियम में, if the concentration of hydroxide ion in the reaction, सबसे पहले तो रिएक्शन लिख लेते हैं, क्या है बेटा? F E O H whole thrice in solid state is in equilibrium with Fe plus 3 in aqueous state plus 3OH minus ion in aqueous state is decreased by 1 by 4 times, then the equil-, then the equilibrium concentration of Fe plus 3 will be increased by। तो बेटा क्वेश्चन ये बोल रहा है कि अगर हम इसकी कॉन्सेंट्रेशन को, किसकी, हाइड्रोक्साइड आयन कॉन्सेंट्रेशन को वन बाय फोर टाइम्स डिक्रीज कर दें तो वन बाय फोर टाइम्स कर देंगे, तो Fe plus three की कॉन्सेंट्रेशन में कितना इंक्रीज होगा? तो सबसे पहले इस रिएक्शन के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन, क्योंकि ये सॉलिड स्टेट में है तो इसका तो कोई रोल ही नहीं है, तो आप क्या लिखोगे? Concentration of Fe plus three into concentration of hydroxide whole the power 3। Clear? क्योंकि उसका स्टोइकियोमेट्री 3 है। तो यहाँ पर concentration of Fe plus three, क्योंकि टेम्परेचर सेम है तो केसी तो वही रहेगा, हाइड्रोक्साइड कितना आ जाएगा, होल द पावर 3। कितना किया बेटा इसको, वन बाय फोर टाइम्स कर दिया है ना। तो अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, तो concentration of Fe plus three is equals to K C upon one by four whole the power three, four four ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर, तो एफ ई प्लस थ्री कितने टाइम्स बढ़ जाएगा बेटा, सिक्सटी फोर टाइम्स। क्लियर है एकदम? तो यहाँ से करेक्ट आंसर क्या आ गया बेटा, दैट इज 64 टाइम्स। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या बोला है। The dissociation equilibrium of gas AB2 can be represented as, बेटा ये बॉक्स इक्विलिब्रियम का साइन है, आपको एक रिएक्शन दे रखी है बेटा, that 2AB2 is in equilibrium with 2AB plus B two, ये तीनों गैसियस स्टेट में है। द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ये डिग्री ऑफ डिसोसिएशन को चलो हम अल्फा मान लेते हैं अपनी कैलकुलेशन इजी करने के लिए, एक्स भी मान सकते हो। Alpha is a small as compare to one. क्या बोला बेटा क्वेश्चन ने? ये जो अपना अल्फा है ना, ये स्मॉल है as compare to one. The expression, वो एक्सप्रेशन बताइए जो रिलेट करता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन यानी कि alpha, equilibrium constant K P and total pressure P. तो मैंने आपको अभी अभी सिखाया कि इस केस में जब आपको रिलेशन निकालना हो के पी, टोटल प्रेशर और दैट इज अल्फा, तो उस केस में आपको क्या करना है। अब जब इनिशियल कुछ नहीं दिया है तो आप इसके इनिशियल मोल्स मान लो और इक्विलिब्रियम पे आप एक्सप्रेशन लिख ही दोगे। तो मैंने आपको क्या कहा था, इनिशियल वन मान लेना। अब इक्विलिब्रियम पे सबसे पहले आप क्या लिख दो, one minus one alpha, one alpha, one alpha. इसके दो मोल से इसके दो बन रहे हैं तो एक से कितने बनेंगे, two by two, that is one. इसके दो मोल से इसके एक मोल बन रहे हैं तो इसके एक मोल से इसके कॉफिशिएंट को इधर डिवाइड कर दिया तो ये आ गया अल्फा बाय टू। ये तीनों गैसियस स्टेट में है। अब हम निकाल लेते हैं बेटा टोटल मोल्स। यही किया था बेटा मैंने PCl5 वाले क्वेश्चन में। टोटल मोल्स निकालेंगे तो प्लस कर देते हैं one minus alpha plus alpha plus alpha by two, ये कैंसिल आउट हो गया, टोटल मोल्स आ गए वन प्लस अल्फा बाय टू। अब इस केस में ये आ गए बेटा टोटल मोल्स। अब क्या करते हैं, इंडिविजुअल का पार्शियल प्रेशर निकाल लेते हैं। तो partial pressure of A B two क्या हो जाएगा, partial pressure of A B two क्या हो जाएगा, that is mole fraction of A B two into total pressure. बेटा mole fraction of A B two क्या हो जाएगा, इसके मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। तो इसके moles one minus alpha, total moles one plus alpha by two into total pressure. Same इसी तरीके से बेटा पार्शियल प्रेशर ए बी का क्या हो जाएगा, partial pressure of A B is equals to A B के मोल्स कितने, alpha upon total moles one plus alpha by two into total pressure. Same इसी तरीके से पार्शियल प्रेशर बी टू का क्या हो जाएगा, partial pressure B two is equals to alpha, कितने मोल्स है इसके बेटा, अल्फा बाय टू है, तो alpha by two into one plus alpha by two into total pressure. ये इंडिविजुअल के हमारे पास क्या आ गए बेटा, that is partial pressure according to Dalton's law of partial pressure. अब इस रिएक्शन को देखते हुए इसका केपी का एक्सप्रेशन लिखते हैं। तो केपी बराबर क्या हो जाएगा बेटा, that KP is equals to partial pressure of AB into partial pressure of B2 upon partial pressure of AB2। एक बार चेक कर लेते हैं, AB, B2, AB2 और AB और B2 कितना है, तो 2 इसका कॉफिशिएंट है तो 2 की पावर रेस चला गया।
As it is values put करना शुरू कर देते हैं। तो केपी बराबर क्या आ गया बेटा, ए बी का कितना है पार्शियल प्रेशर, ये रहा इसका स्क्वायर, तो alpha square upon one plus alpha by two का स्क्वायर इंटू टोटल प्रेशर का स्क्वायर। प्रेशर ऑफ बी टू ये रहा, alpha by two into one plus alpha by two into total pressure, और partial pressure of A B two ये रहा, इसका भी स्क्वायर, तो वन माइनस अल्फा का square upon one plus alpha by two का स्क्वायर इंटू टोटल प्रेशर का स्क्वायर। जो कट रहा है उसे कट कर देते हैं, ये गया, ठीक है, ये पूरा गया इसके साथ, तो अब बच क्या गया, अब बच गया अल्फा स्क्वायर इंटू अल्फा, ठीक है, अल्फा स्क्वायर इंटू अल्फा, तो ये हो गया अल्फा क्यूब अपॉन, तो बेटा क्या बच रहा है, बच रहा है, देखना बेटा ध्यान से यहाँ पर, that KP is equals to alpha square into alpha, alpha cube upon two into यहाँ पे है वन प्लस अल्फा बाई टू, यहाँ पर है वन माइनस अल्फा का स्क्वायर इंटू टोटल प्रेशर। और हमने इनिशियली ही बोला है alpha is less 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 than one, तो ये दोनों वन के बराबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी वन से कंपैरिजन है और यहाँ पर भी वन से कंपैरिजन है, तो बच क्या गया, KP is equals to alpha cube upon two into total pressure. तो क्या लिख सकते हैं बेटा, alpha is equals to two K P upon total pressure whole the power one by three. That is the answer. देख लो बेटा, two K P upon P whole the power one by three, ये आ गया अल्फा का वैल्यू। देख लो बेटा, यही हमको दे रखा था, तो इसको सॉल्व करके हम निकाल सकते हैं। क्लियर है बेटा, इजी। इस तरीके से हमें ये करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या बोला है, अगेन द फॉलोइंग एक्सप्रेशन। देखो बेटा, ऑल्टरनेट ईयर्स में इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आया ही आया है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, और जैसा कि हम कर रहे हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड, तो ये है मोस्ट एक्सपेक्टेड बेटा। सेम यहाँ पर भी आप यही कॉन्सेप्ट अप्लाई करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। देखो बेटा ध्यान से क्या बोला है, हाँ क्वेश्चन में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है, तीनों रिएक्शन इक्विलिब्रियम में है। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है oxidation of ammonia by oxygen to give NO. तो बेटा अमोनिया का जब O2 के साथ रिएक्शन होता है तो वो क्या बनाएगा, NO और H2O। Reaction तो यही होगी, देख लो ध्यान से रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में। अब इंपॉर्टेंट है इस रिएक्शन को बैलेंस करना, ठीक है, तो हम अब इस रिएक्शन को बैलेंस करते हैं, ठीक है। हाँ, ये 2 3 3 हाइड्रोजन 2 ऑक्सीजन कितने हो गए, 2 प्लस 3 5 ऑक्सीजन है, तो इधर आ गया फाइव बाई टू। ये आपकी ओरिजिनल रिएक्शन है और इस ओरिजिनल रिएक्शन के लिए आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन पूछा है। बेटा रिएक्शंस जो उठाते हैं ये उठाते हैं इनऑर्गेनिक Chemistry में से। अब इस केस में अगर आपको तीन रिएक्शन का दे रखा है तो मैंने आपको बता दिया बेटा ऑलरेडी, आपको फाइनल रिएक्शन में देखना है ऐसा क्या नहीं है जो इन तीनों में है। तो देख लो बेटा N2 नहीं है, N2 नहीं है और इस टाइप का सेम क्वेश्चन हम कर चुके हैं। तो आप क्या करोगे बेटा, इस केस में आपको अमोनिया लेफ्ट हैंड साइड पे चाहिए, दो चाहिए, तो आप इसको रिवर्स करोगे। क्या करोगे, रिवर्स करोगे। और इस रिएक्शन को ध्यान से देखो बेटा और इस रिएक्शन को ध्यान से देखो, NO तो रिएक्शन में ही नहीं है और अगर NO को हटाना है, NO है राइट हैंड साइड पे, ये ठीक है। थर्ड रिएक्शन में देखो बेटा, थर्ड रिएक्शन में हमारे पास एक वाटर मॉलिक्यूल है और यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल तीन है, तो इसको हमें थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो फर्स्ट को सिर्फ रिवर्स करो, सेकंड को एज इट इज रहने दो, थर्ड को मल्टीप्लाई बाय थ्री करो और उसके बाद वन प्लस टू प्लस थ्री करो बेटा, यही ओरिजिनल रिएक्शन आपके पास आएगी। करके देखो, ट्रिक मैं आपको बता चुकी हूँ। इन तीनों रिएक्शन में कुछ ऐसा ढूंढो जो उसमें नहीं है। क्लियर है बेटा, देख लो इसे ध्यान से। तो जो आपने रिएक्शंस के साथ किया है वो इसके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ कर दो, तो क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट रिएक्शन अपॉन में चला जाएगा, सेकंड रिएक्शन ऊपर रहेगा और थर्ड रिएक्शन के थ्री का क्यूब, तो के टू इंटू के थ्री का cube upon K one. Correct answer will become option C. Clear है बेटा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, है ना, सेम टाइप का क्वेश्चन हमने किया था लेकिन इस बार रिएक्शन अलग है। तो NO plus half O two forms NO2. Again I am saying alternate years question अगर chemical equilibrium से आया तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट या IMC EMC वाला एक्सप्रेशन या KP KC का रिलेशन। बेटा पेपर इजी आता है बहुत, लेकिन वही है कि हम ज़्यादा के पीछे भागते हैं और जो है उसे हम अच्छे से रिवाइज नहीं करते, तो इसको अच्छे से रिवाइज कर लो बेटा जो बता रही हूँ। तो अब इस केस में बेटा के वन के टू का वैल्यू आपको दे रखा है।
अब आपको बोला है कि इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन है, इसका के टू है, तो इनका आपस में क्या रिलेशन है? तो इसका NO plus half O two forms NO two, और इस केस में two NO plus, uh, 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 two NO is in equilibrium with two NO plus O two. ये टू एन ओ एन ओ थोड़ी होगा, इधर तो एन ओ टू होगा ना, हम्म, एन ओ टू है ये, ठीक है। अब इस केस में बेटा इस रिएक्शन को क्या किया है, रिवर्स किया है और मल्टीप्लाई बाय टू किया है। इस रिएक्शन को क्या किया है बेटा, रिवर्स किया है और मल्टीप्लाई। इस रिएक्शन को अगर हम if equation one is reverse and multiply by one by two, then we get second equation, जो हमारे पास ये सेकंड वन है। तो के टू किसके बराबर हुआ, इसके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को क्या करो, इनवर्स और पावर में वन बाय टू आ जाएगा बेटा, देख लो ध्यान से। के, के टू बराबर वन अपॉन के वन का स्क्वायर, वन बाय टू नहीं, multiply by two. Correct answer will become option D. Clear है बेटा, देख लो ध्यान से, है ना। तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चन थे, सिर्फ एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क दे रही हूँ बेटा, इसे मैं नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करूंगी। A is in equilibrium with B का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है, B is in equilibrium with C का दे रखा है, आपको two C in equilibrium with two A का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बताना है। सिर्फ एक क्वेश्चन होमवर्क, मैं देखती हूँ कमेंट सेक्शन में कितने बच्चे इस क्वेश्चन को करते हैं। तो बेटा chemical equilibrium बहुत छोटा सा है, बहुत प्यारा सा है, अगर आप इसको पूरा रिवाइज कर लो आपका एक भी क्वेश्चन आज के कॉन्सेप्ट से बाहर नहीं जाएगा। तो बस मैं यही बोलूंगी बेटा, बिना टाइम वेस्ट करे अच्छे से पढ़ते हुए अपना रिवीजन करो बेटा, अपनी फिजिकल Chemistry बिल्कुल एकदम मस्त हो जाएगी। और लास्ट टाइम के लिए आपके लिए इतना बेस्ट सेशन है ना कि आप आइडिया भी नहीं लगा सकते। कुछ नया मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगी, कुछ भी मतलब जो इंपॉर्टेंट है ना, जहां से क्वेश्चन आने वाला है, बस मैं वही आपको रिवाइज करवाऊंगी। So all the very best मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, एंड ऑलवेज स्टे मोटिवेटेड। मिलते हैं next session, that is ionic equilibrium. उसके बाद उस पर भी अपन लोग ऐसे ही पीएचडी करेंगे, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों, थैंक यू।